अस्सलामुअलैकुम, welcome to Nishi's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बिल्कुल मार्केट जैसे क्रिस्पी करारे लच्छेदार प्याज के पकौड़े। तो आइए देख लें इसे बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। तीन मीडियम साइज़ की प्याज, इन्हें इस तरह स्लाइसेस में काट लें। 50 ग्राम्स बेसन, 2 टेबलस्पून के करीब चावल का आटा, हाफ टी स्पून ज़ीरा, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कर सकते हैं, चाट मसाला पाउडर एक टीस्पून, हाफ कप हरा धनिया, इन्हें फाइनली चॉप कर लें। तीन से चार हरी मिर्चें, इन्हें छोटे टुकड़ों में काट लें। वन फोर्थ टी स्पून अजवाइन, ये ऑप्शनल है लेकिन अगर आप इसे डालिएगा तो टेस्ट अच्छा आएगा। और टू टेबलस्पून के करीब ऑयल पकौड़ों में डालने के लिए और इन्हें फ्राई करने के लिए ऑयल हमें चाहिए होगा। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम प्याज को अच्छी तरह मसल लेंगे। ये देखिए प्याज को मैंने इस तरह से काटा है और इसे अब हम इस तरह से बहुत अच्छी तरह मसल देंगे। इससे होगा ये कि प्याज के लच्छे खुल जाएंगे, ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी और थोड़ा पानी भी छोड़ देगी। ध्यान रहे इस पॉइंट पे हमें नमक नहीं ऐड करना है, बल्कि इसी तरह मसलना है। तो ये देखिए प्याज के लच्छे भी खुल चुके हैं और इसने थोड़ा पानी भी रिलीज किया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे बेसन। ध्यान रहे बेसन हमें बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा बेसन ऐड कर देंगे तो पकौड़े मोटे-मोटे बनकर तैयार होंगे और ये अंदर तक बहुत अच्छी तरह फ्राई नहीं हो पाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे चावल का आटा। चावल का आटा ऐड करने से पकौड़े हमारे अच्छे क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। अब हम इसमें डालेंगे टू टेबलस्पून के करीब गरम तेल और अब हम इसमें डालेंगे सारे मसाले। ये लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, चाट मसाला पाउडर और अब हम इसमें डालेंगे नमक, ये ज़ीरा, अजवाइन, कटी हुई हरी मिर्च और ये हरा धनिया। अब हम इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे अभी तक मैंने पानी नहीं ऐड किया है इसमें, आप भी बिल्कुल ऐसा ही करें। तो ये देखें अब ये मिक्सचर हमें थोड़ा सा ड्राई लग रहा है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून के करीब पानी और इसे हम अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। पानी की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि प्याज ने काफ़ी पानी रिलीज़ किया था, उसी से बाइंडिंग हो जाएगी। अगर ज़रूरत पड़े तो आप एक या डेढ़ टेबल स्पून के करीब पानी ऐड कर सकते हैं और अगर आपको ज़रूरत ना लगे पानी ऐड करने की तो आप पानी नहीं ऐड कीजिएगा। तो ये हमारा पकौड़ों का मिक्सचर तैयार है। अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। दूसरी तरफ एक पैन में मैंने ऑयल ले लिया है और ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे।
ध्यान रहे हमें ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेना है। अगर ऑयल अच्छी गर्म नहीं होगी तो पकौड़े क्रिस्पी नहीं बन पाएंगे, बल्कि ये सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। तो ऑयल हमारी अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब हम इस तरह छोटे-छोटे पोर्शन लेंगे और इसे हम ऑयल में डालते जाएंगे। यहाँ पे हम गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम अपने पकौड़ों को फ्राई करेंगे। तो हम इन पकौड़ों को गोल्डन और क्रिस्प होने तक फ्राई करेंगे। इन्हें आप मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई कीजिएगा। अगर आप इन्हें हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो पकौड़ों का कलर बहुत जल्दी डार्क हो जाएगा और ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और अगर आप इन्हें लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो पकौड़े बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ऑयली बनकर तैयार होंगे। इसलिए हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। डेढ़ से दो मिनट बाद हम साइड्स बदल बदल कर फ्राई करेंगे जब तक कि इनका अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है। तो ये देखें, पकौड़ों में अच्छा सा कलर आ गया है और ये अच्छी तरह फ्राई भी हो चुके हैं। तो बस अब हम इन्हें निकाल लेंगे। ये देखिए, बहुत ही जायकेदार प्याज के पकौड़े बनकर तैयार हुए हैं। आप इन पकौड़ों पर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर लें और इन्हें चटनी के साथ सर्व करें। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।